हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल electrical hub में। दोस्तों, आज की जो वीडियो है वो है kent RO. यहाँ पे देख सकते हैं केंट का आरओ है और इसमें जो हमारा kent micro processor controller होता है जो उसके बिना, यानी यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके का ये कुछ दिखता है, उसके बिना हम किस तरीके से आरओ को स्टार्ट करेंगे, चालू करेंगे। ये मेरी थंबनेल थी, इससे पहले वाली वीडियो जो मैंने अपलोड करी है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसको भी ज़रूर देखना, क्योंकि वो वीडियो अगर आप देखेंगे तो उसके बाद ही इस वीडियो का आपको बेनिफिट मिलेगा। तो उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा, आप वहां से जाके उस वीडियो को भी वॉच करना और उसके बाद ये वीडियो से आप काफ़ी और एडवांस बन जाएंगे। तो यहाँ पे सिंपली होता क्या है, उसमें मैंने काफ़ी डिटेल उस इसमें बताई है एकदम विस्तार से, किस तरीके से इसके कनेक्शन होते हैं, किस तरीके से इसके साथ मोटर अडेप्टर एसवी और हमारा जो फ्लोट वॉल होता है उन सबके कनेक्शन होते हैं, उसके बारे में मैंने पूरी डिस्कस उस वीडियो में करी है। इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि अगर आप किसी कस्टमर के घर पर जाते हैं या आप स्वयं एक कस्टमर ही हैं तो भी आप कर सकते हैं, ऐसी घबराने वाली कोई बात नहीं है। जितना ज़्यादा खुद से प्रैक्टिकल करेंगे उतना ही बेटर रहेगा। एक्सपीरियंस बोलते हैं, अगर आपका एक्सपीरियंस जितना ज़्यादा होगा तो आप उसको काफ़ी अच्छे तरीके से समझ सकते हैं, रिपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पर समझते हैं कि हमारे पास सपोज करो कोई केंट का आरओ आया है या हम गए हैं सर्विस में सर्विस करने, तो सिंपली वहाँ पे क्या आती है, डेड की प्रॉब्लम आती है, आरओ नो पावर ऑन। तो इस तरीके का अगर प्रॉब्लम आती है तो यहाँ पे हमने चेक कैसे करें कि हमारा फॉल्ट कहाँ पर है। तो सिंपली क्या करना है हमने, यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये रहा हमारा केंट का आरओ। तो हमने इसका ऊपर का कवर यहाँ पर रिमूव करना है और इसके बाद मैं आपको बता दूं कि इनकी पोजीशन कहाँ पर होती है। दोस्तों जो ये एडाप्टर होता है उसकी पोजीशन आपको यहाँ पर दिख ही रही होगी। ये ये हमारा पीछे साइड में स्क्रू के सहायता से टाइट किया होता है और जो यहाँ पे ये माइक्रो प्रोसेसर कंट्रोलर है इसकी लोकेशन होती है इनके पीछे, ठीक सबसे पीछे इसकी लोकेशन इधर कहीं होती है। यहाँ पे ये देख सकते हैं इसकी लोकेशन इधर होगी और इसकी लोकेशन इधर होगी। तो सिंपली हम, हमने करना क्या होता है यहाँ पर, हाँ दोस्तों वीडियो को स्किप ना करना। अगर आप यहाँ पे आरओ का काम सीख रहे हैं, कुछ कुछ समझ में आता है आपको, आपके अंदर है कि हाँ मैं ये सीख सकता हूँ, सीखूँगा, तो वीडियो को स्किप ना करें। और मेरे चैनल में मैं देखता हूँ कि जो नए लोग आते हैं वो यहाँ पे सब्सक्राइब नहीं करते हैं चैनल को। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि हम आपके लिए जो वीडियो बना के लाता हूँ मैं, तो उसमें हमारा टाइम लगता है, मेहनत लगती है। तो यहाँ पर अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो हमारा भी क्या है, हौसला बढ़ेगा और आपके लिए ऐसी ही वीडियो हम अपलोड करते रहेंगे। हाँ, वो बात अलग है कि आपको मेरी वीडियो से कोई प्रॉफिट नहीं हो रहा है, कोई बेनिफिट नहीं है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप वहाँ पर नहीं कर सकते। लेकिन आपको मेरी वीडियो से प्रॉफिट होता है, यहाँ पर कुछ ना कुछ आपको सीखने को मिलता है, चाहे छोटी सी चीज़ क्यों ना हो। क्योंकि यहाँ पर मैं ऐसी वीडियो बनाता हूँ हमेशा कि कुछ ना कुछ छोटा बड़ा कुछ ना कुछ सीखने को मिले। तो वहाँ पर अगर आप सब्सक्राइबर नहीं करते तो वो गलत है। तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कर देना चैनल को और वीडियो को भी लाइक कर देना। तो अब हम चलते हैं वीडियो के तरफ को, वीडियो को स्किप मत करना। तो यहाँ पे सिंपली है क्या, ये हमारा अडेप्टर है। तो यहाँ पे हमने इसको अब चेक किस तरीके से करना है, हमारा ये नो पावर ऑन की कंडीशन पे आ गया है। तो सिंपली क्या करना होता है, हमने सबसे पहले ये अडेप्टर होता है, जो अडेप्टर के जो आउटपुट है, इसका जो हमारा आउटपुट इनपुट, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये इनपुट वायर आ रही है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लीड के थ्रू इनपुट वायर आएगा। पहले तो इनपुट में भी हमारा कहीं कहीं पे कनेक्टर लगा होता है, तो हमने क्या करना होगा, इनपुट वोल्टेज या आउटपुट वोल्टेज चेक करने होते हैं। तो ले देखिए हमारा ये मकसद है कि हमारे एडाप्टर के आउटपुट में 24 वोल्ट डीसी। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, आपके पास एक मल्टीमीटर भी होना ज़रूरी है। अगर आप इन चीज़ों का काम कर रहे हैं तो मल्टीमीटर होना ज़रूरी है। बिना मल्टीमीटर के आप खाली एक तुक्के के सहारे सहायता से बनाएंगे तो वहाँ पर आप कभी ना कभी कहीं ना कहीं पर फंसेंगे। तो मल्टीमीटर ज़रूर रखें। पीला वाला एक आता है, सब काफ़ी चीप आता है, वो एक सौ तीस चालीस रुपये का आपको देखने को मिल जाएगा। उस मल्टीमीटर को कैरी कर सकते हैं। बाकी आप अच्छे मल्टीमीटर की तरफ भी बढ़ सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन स्टार्टिंग में मैं कहूँगा कि आप पीला वाला ही रखें। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं, इस तरीके से हमने इसके आउटपुट के वोल्टेज हम चेक कर लेंगे। अब होता क्या है, जो ये हमारा आउटपुट का वोल्टेज होता है, सपोज करो ये रहा यहाँ पे एडाप्टर, आउटपुट का जो वोल्टेज होता है वो क्या होता है हमारा यहाँ से यहाँ आया होता है आउटपुट का वोल्टेज। ये यहाँ पे देखिए जो micro Controller है इस पर आया होता है, और इसी के बाद से हमारे कनेक्शन निकलते हैं मोटर को, एसवी को और फ्लोट वॉल को। इस तरीके से हमारे कनेक्शन निकलते हैं। तो हमने क्या करना होता है सिंपली यहाँ पे अगर इसमें आउटपुट वोल्टेज आ रहे हैं तो उस केस में क्या करना है, एक बार ये जो फ्लोट वॉल होता है इसकी दोनों कनेक्टरों को, वायरों को आपस में शॉर्ट करके देख लें, क्योंकि अगर यहाँ पे ये फ्लोट वॉल भी ख़राब होता है तो भी हमारा ये micro Controller है वो वर्क नहीं करेगा। तो इसको भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं फ्लोट वॉल को।
इसके पिनों को आपस में टच करें फिर भी चल नहीं रहा है, लेकिन इसमें 24 वोल्टेज आ रहे हैं। तो सिंपली आपने क्या करना है, मोटर का यहाँ पे एसवी का इनमें क्या होता है, कनेक्टर होता है, उन कनेक्टरों को आपने रिमूव करने हैं और कनेक्टर रिमूव करने के बाद इस जो हमारा ये है यहाँ पे S M P S adapter, इसमें क्या करेंगे आप, पॉजिटिव में जो आपके देख सकते हो एक तरफ जैसे वायर है यहाँ पे, ये इस वायर में एक तरफ वाइट वाइट होता है, एक पूरा ब्लैक होता है। जिसमें वाइट वाइट होता है वो हमारा पॉजिटिव होता है, जो पूरा ब्लैक होता है वो निगेटिव होता है। यहाँ पे देख सकते हैं। और जो यहाँ पे लिख देता हूँ वाइट, जो वाइट होता है वो पॉजिटिव होता है। तो आपने करना है इस अडेप्टर का जो पॉजिटिव है इसके रेड में जोड़ देना है अडेप्टर के, और जो निगेटिव है वो ब्लैक में जोड़ देना है, और उसके बाद आरओ चालू करना है, आपका यहाँ पे ये चलना लग जाएगा अगर अडेप्टर ठीक होगा। तो अब मैंने उसमें ये भी बताया था कि इसको हम बाईपास कैसे करें। इसमें मैं आपको एक थोड़ा सा और यहाँ पर बता दूँ कि सिंपली आपने करना क्या होता है, अगर यहाँ पे यूवी की कोई फैसिलिटी नहीं है, देख सकते हैं यहाँ पे हमारा यूवी कोई फ़िल्टर नहीं है, यूवी का, यूवी से रिलेटेड कोई फ़िल्टर, फ़िल्टर बोल रहा हूँ सॉरी, यूवी से रिलेटेड कोई भी लैंप यहाँ पे नहीं है। तो सिंपली हमने कोई एक्स्ट्रा चीज़ नहीं लगना है। अगर ये हमारा ख़राब है तो इसको आप कनेक्शन सारे हटा दें, मोटर के कनेक्शन काट दें, एसवी के कनेक्शन काट दें, फ्लोट वॉल के कनेक्शन काट दें। तो सिंपली आपने क्या करना है, यहाँ पे मोटर ये जो एडाप्टर है इसको वहाँ से हटा के, इस वाले से हटा करके डायरेक्ट जिस तरीके से हमारा जो लोकल मार्केट के आरओ के कनेक्शन होते हैं सिंपली वैसा कर सकते हैं। फिर भी मैं एक बार बता देता हूँ कनेक्शन किस तरीके से करेंगे। आपने इसमें से तो कनेक्शन यहाँ पे दिया है, कट कर दिया है। तो सपोज करो ये है हमारी मोटर, ये हमारी मोटर है और ये है हमारा एसवी सोलोनॉइड वॉल्व, और उसके बाद हमारे पास आता है ये है हमारा फ्लोट वॉल्व, और ये रहा हमारा एडाप्टर जहाँ पर है। तो इसका कनेक्शन हम किस तरह से करेंगे यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। कलर वाइज मैं यहाँ पे यूज करूँगा। सबसे पहले आप ब्लैक ले लें, जो ब्लैक वायर होता है, ब्लैक वायर आप इसके साथ भी जोड़ दें, ब्लैक वायर आप इसके साथ भी जोड़ दें, इस तरीके से। अब बारी आती है रेड वायर की। तो रेड वायर का मैं बताता हूँ किस तरीके से। ये रेड वायर आएगा पहले आपका सीधे जाएगा फ्लोट वॉल पे, यहाँ पे देख सकते हैं, और यहाँ से फ्लोट वॉल से जाएगा इस पे, यहाँ पे ये देख सकते हैं इस तरीके से एसवी पे, और इधर ही से यहाँ कहीं भी आपका जो भी ज्वाइंट हो, या यहाँ से यहाँ पे जो ज्वाइंट हो यहाँ से जाएगा मोटर पे। अब यहाँ पे सिंपली यहाँ पे ये ये वाला मोटर से नहीं जाएगा, एक मिनट एसबी के थ्रू ये इधर से जाएगा, अब ये मोटर पे इधर से। तो अब यहाँ पे हो क्या रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं, सपोज करो हमारा एडेप्टर में 24 वोल्ट आए, उसके बाद जो भी हमारा न्यूट्रल था मोटर और एसबी पे हमारा चला गया। देख सकते हैं ब्लैक वायर मोटर एसबी में चला गया है। जो रेड वायर है वो फ्लोट वॉल यानी ये जो कट होता है यहाँ पे उसके थ्रू एसबी पे भी और मोटर पे भी जाता है। तो यहाँ पे होता क्या है, जो फ्लोट वॉल होता है जब इसमें पानी भर जाता है तो ये ऑफ हो जाता है। तो यहाँ पे ऑफ कंडीशन में देख सकते हैं जो पॉजिटिव वोल्टेज है वो हमारा मोटर और एसबी पे नहीं जाएगा, और जैसे ही पानी घटेगा तो ये हमारा क्या आ जाएगा, इसके साथ ऑन हो जाएगा। निगेटिव वोल्टेज तो मिला है दोनों को, पॉजिटिव वोल्टेज भी यहाँ से फ्लोट वॉल के थ्रू ये आया हमारा एसबी पे और ये आया हमारा मोटर पे। तो हमारी एसबी और मोटर दोनों ऑन हो जाएगी और आरओ हमारा काम करना शुरू कर देगा, वर्किंग शुरू कर देगा। तो इस तरीके से क्या कर सकते हैं आप, बिना इसके micro Controller के, बिना इसके क्या कर सकते हैं, इसको चला सकते हैं और एक्स्ट्रा रुपया भी खर्च नहीं करना है। ये नहीं कि हमने ये एडाप्टर ख़रीदना है, एडाप्टर कैंट के साथ आता है तो आपने एडाप्टर भी नहीं ख़रीदना है। और इसमें जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे यूवी लैंप यहाँ पे है ही नहीं, अगर है और यूवी लैंप ख़राब पड़ा है, सही पड़ा है तो आप कस्टमर से कह सकते हैं कि इसके लिए एक एडाप्टर आएगा और इतने जो भी खर्चा होगा वो आप बता देंगे कि इतना इतना इसमें लगेगा। लेकिन यूवी लैंप पहले से ही ख़राब है तो उनको बता सकते हैं कि इसमें यूवी लैंप तो ख़राब है, तो आप डायरेक्ट इनका कनेक्शन कर सकते हैं बिना किसी संकोच के। तो काफ़ी इजी तरीके से आप कैंटो को भी रिपेयर कर सकते हैं बिना एक्स्ट्रा किसी चीज़ के। एडाप्टर आपका सही होना चाहिए तो आप आराम से क्या कर सकते हैं, इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताना, अच्छी लगती है तो लाइक और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स रिलेटेड मैं ऐसी वीडियो अपलोड करते रहता हूँ। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।